हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Access Academy पर। दोस्तों, राजनीति विज्ञान या नागरिक शास्त्र के अध्यायवार प्रैक्टिस सेट नंबर 10 के अंतर्गत आज की इस वीडियो में हम आप सभी लोगों के लिए लेकर के आए हैं मार्क्सवाद, जिसे वैज्ञानिक समाजवाद के नाम से भी जानते हैं, उससे संबंधित सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को एक ही वीडियो में। ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। जो अभ्यर्थी इस बार TGT, PGT, LT grade, GIC प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, असिस्टेंट प्रोफेसर, केंद्रीय विद्यालय संगठन, बिहार शिक्षक भर्ती की TGT, PGT और यूजीसी नेट जेआरएफ परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आप सभी की आगामी परीक्षाओं में मार्क्सवाद से संबंधित जितने भी प्रश्न पूछे जाएंगे वहां पर एक भी प्रश्न आपका छूटने वाला नहीं है। तो साथियों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट करेंगे कि प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फ्री ऑफ कॉस्ट तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए, जिससे हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आप तैयारी फ्री ऑफ कॉस्ट जारी रख सकें। तो आइए साथियों, शुरू करते हैं आज का प्रैक्टिस सेट नंबर 10, जिसके अंतर्गत इंक्लूड किया गया है मार्क्सवाद से जुड़े हुए महत्वपूर्ण प्रश्नों को। पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है दोस्तों, वैज्ञानिक समाजवाद का जनक कौन है? Option A Karl Marx, option B Lenin, option C Thomas More और option D Robert Owen. Right answer होगा आप सभी के इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए, वैज्ञानिक समाजवाद का जनक Karl Marx को माना जाता है। वहीं रॉबर्ट ओवन के बारे में अगर हम बात करें तो इन्होंने सबसे पहले समाजवाद शब्द का प्रयोग किया था। अगला प्रश्न है, मार्क्सवाद के अनुसार इतिहास की भौतिकवादी व्याख्या निम्नलिखित में से किस कल्पना पर आधारित है? ऑप्शन ए होगा इतिहास का क्रमबद्ध क्रम उत्पादन की प्रणाली से तय होता है। ऑप्शन बी इतिहास का क्रम धर्म की व्यवस्था से तय होता है और ऑप्शन सी इतिहास का क्रम राज व्यवस्था से तय होता है। ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर क्या होगा इस प्रश्न का? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, मार्क्सवाद के अनुसार इतिहास की जो भौतिकवादी व्याख्या है वो इतिहास के क्रम उत्पादन की प्रणाली से तय होता है। मार्क्स इतिहास की आर्थिक व्याख्या में उत्पादन प्रणाली को निर्णायक बताते हुए कहते हैं कि हस्तचालित मशीन से निर्मित वस्तुओं से सामंतवादी समाज और वाष्प चालित मशीनों से निर्मित वस्तुओं से पूंजीवादी समाज निर्मित होता है। वहीं मार्क्स के इतिहास की आर्थिक व्याख्या को ऐतिहासिक भौतिकवाद या इतिहास की भौतिकवादी व्याख्या भी कहा जाता है और यह उनके द्वंद्वात्मक भौतिकवाद का एक पूरक सिद्धांत है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, राज्य एक वर्ग द्वारा दूसरे वर्ग का पर शोषण का यंत्र है, यह कथन किस विचारक का है? ऑप्शन ए मार्क्स का, ऑप्शन बी लेनिन का, ऑप्शन सी स्टालिन का और ऑप्शन डी है ट्रॉट्स्की का। राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, राज्य एक वर्ग द्वारा दूसरे वर्ग पर शोषण का यंत्र है, यह कथन Karl Marx महोदय का है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों।
सर्वहारा वर्ग की तानाशाही मार्क्सवादी सिद्धांत का सार तत्व है, यह किसने कहा है? Option A Lenin, option B Stalin, option C Mao और option D Louis Blanc. Right answer होगा आपका ऑप्शन नंबर ए। यह कथन लेनिन महोदय का है और परीक्षाओं में बार बार पूछा गया है, तो इसे आप सभी लोग ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से मार्क्सवाद का प्रमुख सिद्धांत कौन है? ऑप्शन ए द्वंद्वात्मक भौतिकवाद, ऑप्शन बी वर्ग संघर्ष और ऑप्शन सी क्रांति का सिद्धांत और ऑप्शन डी अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत। राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, द्वंद्वात्मक भौतिकवाद जो है मार्क्सवाद का एक प्रमुख सिद्धांत है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, the origin of family, private property and the state किसकी रचना है? Option A Marx, option B Mao, option C Engels, option D Hobbes. Right answer आप सभी लोग फटाफट कमेंट करें कि इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होने वाला है। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर हो जाएगा C, the origin of family, private property and the state Rachna Engels की है, जो कि Karl Marx के एक सहयोगी थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, मार्क्स द्वारा प्रतिपादित द्वंद्वात्मक भौतिकवाद का क्या अर्थ है? ऑप्शन ए है इसमें इतिहास परस्पर विरोधी भौतिक शक्तियों के संघर्ष के परिणाम स्वरूप निर्मित होता है, और ऑप्शन बी है इतिहास धार्मिक मतभेद के जरिए निर्मित होता है, और ऑप्शन सी है इसका इतिहास के निर्माण में युद्धों का योगदान होता है, और ऑप्शन डी उक्त में से कोई नहीं। तो राइट आंसर इसका क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। मार्क्स द्वारा जो प्रतिपादित द्वंद्वात्मक भौतिकवाद है वो उसका अर्थ है कि इतिहास परस्पर विरोधी भौतिक शक्तियों के संघर्ष के परिणाम स्वरूप निर्मित होता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, प्राइवेट संपत्ति के संबंध में मार्क्सवाद के क्या विचार थे? ऑप्शन ए, इससे सामाजिक भलाई होती है। ऑप्शन बी, इससे आत्ममंथन को बढ़ावा मिलता है। ऑप्शन सी, यह शोषण का एक यंत्र है। और ऑप्शन डी, इससे जीवन स्तर में सुधार होता है। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यह शोषण का एक यंत्र है। अगला प्रश्न है दोस्तों, मार्क्स ने द्वंद्ववाद का विचार किससे ग्रहण किया था? Option A Hegel, option B Proudhon, option C Adam Smith और ऑप्शन डी अरस्तु। राइट आंसर क्या हो जाएगा? आप सभी लोग फटाफट कमेंट करें। तो प्रश्न नंबर नौ के लिए राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। मार्क्स ने द्वंद्व द्वंद्ववाद का जो विचार है वो हीगल से एडॉप्ट किया था। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, या किसने कहा है कि पूंजीवाद में सुधार की संभावना नहीं के बराबर है, अतः इसे समाप्त कर देना चाहिए क्योंकि यह शोषण करता है। Option A Lenin, option B Hegel, option C Marx, option D Stalin. Right answer option number D हो जाएगा, यह कथन स्टालिन का है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगला प्रश्न है, किसने कहा है कि साम्यवाद सामाजिक न्याय की भावना से ओतप्रोत है? Option A Lenin, option B Mao Mao Tse Tung, option C R B Greg, option D R H Tawney. Right answer आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आर बी ग्रेग ने कहा है कि साम्यवाद सामाजिक न्याय की भावना से ओतप्रोत होता है। वहीं माओ से तुंग की अगर बात की जाए तो इनकी प्रमुख रचनाओं के बारे में आप सभी को बता दें, ये भी मार्क्सवाद के यूरोपीय से एशियाई रूप देने के लिए जाने जाते हैं माओ से तुंग, और इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं वो हैं on contradiction, new democracy, on collision government, people's democratic dictatorship. ये इनकी कुछ प्रमुख जो है पुस्तकें हैं। इनके जो प्रमुख सिद्धांत इनके द्वारा जो प्रतिपादित किए गए हैं उनमें अगर हम नाम ले तो अंतर्विरोध का नियम भी प्रतिपादित किया है, समाजवादी पुनर्निर्माण की प्रक्रिया का सिद्धांत दिया है, सांस्कृतिक क्रांति की अवधारणा का सिद्धांत दिया है, असंगत का सिद्धांत दिया है, शक्ति का सिद्धांत का भी प्रतिपादन किया है। वहीं लोक युद्ध का सिद्धांत, सशस्त्र क्रांति का सिद्धांत, जनवादी लोकतंत्र का सिद्धांत, ये सभी जो है माओ से तुंग के द्वारा प्रतिपादित कुछ प्रमुख सिद्धांत देखने को मिलते हैं। वहीं अगला प्रश्न देखते हैं अब, मार्क्स के मतानुसार दास युग में कितने वर्ग थे? ऑप्शन ए एक, ऑप्शन बी दो, ऑप्शन सी तीन और ऑप्शन डी वर्ग ही नहीं थे। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। मार्क्स के अनुसार दास युग में दो वर्ग थे। कौन कौन से दो वर्ग थे आप सभी लोग जरा कमेंट करें और बताएं। अगला प्रश्न है, मार्क्स का मत था कि अतिरिक्त केवल निम्न के उपयोग से उत्पन्न होता है। ऑप्शन ए चर पूंजी, ऑप्शन बी सतत पूंजी, ऑप्शन सी कार्यरत पूंजी, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी से। अगला प्रश्न है दोस्तों, मार्क्स का द्वंद्वात्मक भौतिकवाद किसके ठीक विपरीत है? ऑप्शन ए एंजल्स के, ऑप्शन बी बेंथम के, ऑप्शन सी मिल के और ऑप्शन डी हीगल के। राइट आंसर होगा आप सभी के लिए ऑप्शन नंबर डी। मार्क्स का जो द्वंद्वात्मक भौतिकवाद है वो हीगल के द्वंद्ववाद से बिल्कुल विपरीत था। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, समाज वर्ग विभाजित है, यह विचार किसका है? ऑप्शन ए हीगल का, ऑप्शन बी हॉब्स का, ऑप्शन सी मार्क्स का, ऑप्शन डी ओवन का। राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर बनेगा आपका ऑप्शन नंबर सी, समाज वर्ग में विभाजित है, यह कथन मार्क्स महोदय का है। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित निम्न में से कौन मार्क्सवादी नहीं है? Option A Engels, option B Gramsci, option C Green और ऑप्शन डी लेनिन। राइट आंसर आपका हो जाएगा option number C, T H Green जो है वो मार्क्सवादी विचारक नहीं, बाकी अन्य सभी जो है वो मार्क्सवादी विचारकों के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न है, पदार्थ चेतना की नहीं वरन चेतना पदार्थ की उत्पत्ति, यह कथन किसका है? ऑप्शन ए मार्क्स का, ऑप्शन बी गार्नर का, ऑप्शन सी हीगल का और ऑप्शन डी फोरियर का। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा कि पदार्थ चेतना की नहीं वरन चेतना पदार्थ की उत्पत्ति ही, यह कथन मार्क्स महोदय का है। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है कि मार्क्स ने समाजवाद के स्थान पर कौन सा शब्द प्रयोग किया है? ऑप्शन ए मार्क्सवाद, ऑप्शन बी साम्यवाद, ऑप्शन सी आदर्शवाद और ऑप्शन डी समानतावाद। राइट आंसर आपका बनेगा ऑप्शन नंबर बी, मार्क्स ने समाजवाद के स्थान पर साम्यवाद शब्द का प्रयोग किया है। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, मार्क्सवाद के अनुसार समाज मुख्यतः कितने वर्गों में बटा हुआ होता है? ऑप्शन ए दो परस्पर विरोधी वर्गों में, ऑप्शन सी केवल एक, ऑप्शन बी केवल एक वर्ग में, ऑप्शन सी धर्म के आधार पर चार वर्गों में, ऑप्शन डी श्रेणी वर्गों में बटा होता है। और राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। मार्क्सवाद ये मानता है कि समाज मुख्यतः दो वर्गों में बटा हुआ था। अभी हमने आप सभी को बताया है कि कौन कौन से दो वर्ग हैं, ये आप सभी को कमेंट करना है इस प्रश्न का आंसर, तो आप सभी लोग कमेंट करते रहे फटाफट। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगला प्रश्न है क्रांतिकारी समाजवाद से कौन संबंध है? Option A Robert Owen, option B Engels, option C Simon, option D Fourier. Right answer आपका ऑप्शन नंबर बी होगा, क्रांतिकारी समाजवाद से एंजल्स महोदय जुड़े हुए हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसने समाजवाद को समाजवादी सिद्धांत का रूप दिया है? Option A Marx, option B Engels, option C दोनों ने ही और ऑप्शन डी किसी ने भी नहीं। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, Karl Marx और एंजल्स ने मिलकर के समाजवाद को समाजवादी सिद्धांत का रूप दिया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, मार्क्स के अनुसार राज्य क्या है? ऑप्शन ए, ए शोषण का एक यंत्र है, ऑप्शन बी एक कल्याणकारी संगठन है, ऑप्शन सी एक सर्वाधिकारी संस्था है, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। Right answer option number A होगा। मार्क्स के अनुसार राज्य एक शोषण का यंत्र है जिसका निर्माण धनी वर्ग के व्यक्तियों के द्वारा अपनी संपत्ति की रक्षा के लिए और जो सर्वहारा वर्ग है उसके शोषण के लिए बनाया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसने कहा कि एक दल की तानाशाही मजदूर वर्ग की तानाशाही नहीं अपितु मजदूर वर्ग पर तानाशाही है? Option A Lenin, Levin, option B Kautsky, option C Narendra Dev, option D Khrushchev. Right answer होगा आप सभी के लिए ऑप्शन नंबर बी, काटस्की महोदय का ये स्टेटमेंट है। अगला प्रश्न है, श्रम मूल्य का एकमात्र स्रोत है, ऐसी मान्यता किसकी थी? ऑप्शन ए प्लेटो की, ऑप्शन बी मार्क्स की, ऑप्शन सी बेंथम की और ऑप्शन डी लॉक की। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी होगा। ये मान्यता जो है वो Karl Marx महोदय की है। मार्क्स महोदय के बारे में कुछ जान लेते हैं। मार्क्स महोदय ने कहा है कि अब तक सभी समाजों का इतिहास वर्ग संघर्षों का इतिहास रहा है। ये कथन कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है, तो ये कथन आप सभी को बता दें मार्क्स महोदय का ही कथन है और ये कथन जो है कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो यानी साम्यवादी घोषणा पत्र नामक जो रचना है उसमें लिखा गया है। अगला प्रश्न है, किसने कहा है कि दार्शनिकों ने अब तक विश्व की व्याख्या की है जबकि मुख्य प्रश्न उसे परिवर्तित करने का है? Option A Lenin, option B Stalin, option option A Lenin, option B Marx, option C Stalin और option D Garner. Right answer आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। मार्क्स ने यह स्टेटमेंट दिया हुआ है। वहीं आप सभी लोग जानते हैं कि Karl Marx को वैज्ञानिक समाजवाद का जनक माना जाता है और मार्क्स पहले से ही अनेक जो ब्रिटिश तथा फ्रेंच विचारक थे जिन्होंने समाजवादी विचार व्यक्त किए थे। इनमें फ्रांस के Noel Buffet, Saint Simon, Charles Fourier और इंग्लैंड के John de Sismondi, William Thomson तथा रॉबर्ट ओवन प्रमुख थे। लेकिन इन्होंने केवल कल्पनावादी समाजवाद का प्रारूप जो है वो रखा हुआ था और मार्क्स ने समाजवाद की वैज्ञानिक व्याख्या करते हुए उसे सुपरिभाषित करते हुए स्पष्ट किया है और इसलिए इन्हें वैज्ञानिक समाजवाद का जनक भी माना जाता है। अगला प्रश्न है, राज्य के संबंध में मार्क्सवादियों का अंतिम लक्ष्य क्या है? ऑप्शन ए राज्यविहीन समाज की स्थापना, ऑप्शन बी सर्वसत्ताधारी राज्य की स्थापना, ऑप्शन सी धार्मिक राज्य की स्थापना, ऑप्शन डी शोषण पर आधारित राज्य की स्थापना। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, मार्क्सवाद का अंतिम लक्ष्य राज्यविहीन समाज की स्थापना करना। अगला प्रश्न है दोस्तों, मार्क्स के अनुसार राज्य का गठन किस लिए हुआ था? ऑप्शन ए गरीबी को दूर करने के लिए, ऑप्शन बी शोषण को दूर करने के लिए, ऑप्शन सी शोषण को वैधानिक बनाने के लिए, ऑप्शन डी लोगों को सभ्य बनाने के लिए। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, मार्क्स के अनुसार राज्य का गठन शोषण को वैधानिक बनाने के लिए हुआ था। अगला प्रश्न है, राज्य समाप्त नहीं किया जाएगा वरन वह स्वयं ही समाप्त हो जाएगा, यह कथन किससे संबंधित है? ऑप्शन ए मार्क्स से, ऑप्शन बी लेनिन से, ऑप्शन सी एंजल्स से, ऑप्शन डी गार्नर से। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी होगा, यह कथन एंजल्स महोदय से जुड़ा हुआ है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, मार्क्स ने वर्ग संघर्ष की धारणा को किससे ग्रहण किया था? Option A Austin Torrey, option B Garner, option C Ruskin, option D Roosevelt. Right answer होगा option number A Austin Torrey से मार्क्स ने वर्ग संघर्ष की धारणा को अडॉप्ट किया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसने हीगल के द्वंद्ववाद में आत्मवाद की जगह भौतिकवाद शब्द रखा है? Option A Bentham, option B Marx, option C Lenin, option D Engels. Right answer होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है दोस्तों, मानव जाति के ऐतिहासिक विकास को मार्क्स ने कितने भागों में विभक्त किया है? ऑप्शन ए चार चरणों में, ऑप्शन बी छह चरणों में और ऑप्शन सी आठ चरणों में, ऑप्शन डी दो चरणों में। राइट आंसर इसका बनेगा ऑप्शन नंबर बी। मानव जाति के ऐतिहासिक विकास को मार्क्स ने कुल छह चरणों में विभाजित किया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक मार्क्स द्वारा रचित है? Option A the poverty of philosophy, option B the holy family, option C Das Kapital, option D उपयुक्त सभी। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी होगा, उपयुक्त सभी पुस्तकें Karl Marx के द्वारा लिखी गई हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगला प्रश्न है मार्क्स के मत में इतिहास का प्रथम युग क्या था? ऑप्शन ए सामंतवादी युग, ऑप्शन बी दास युग, ऑप्शन सी आदिम साम्यवादी युग और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर आपके लिए बन जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आदिम साम्यवादी युग जो है इतिहास का प्रथम युग था, ऐसा Karl Marx और मार्क्सवादी विचारक मानते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से कौन सी रचना मार्क्स की नहीं है? Option A the Communist Manifesto, option B State and Revolution, option C Value Price and Profit और option D Das Kapital. Right answer आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, स्टेट एंड रिवोल्यूशन पुस्तक Karl Marx की पुस्तक नहीं है। साथियों, ये आप सभी की टॉपिक वाइज प्रैक्टिस सीरीज चल रही है, इसकी थ्योरेटिकल क्लासेस भी चैनल पे अपलोड है। अगर अभी तक आपने उन वीडियोज को नहीं विजिट किया है तो प्लीज चैनल के प्ले लिस्ट विजिट करें, वहां पे बहुत अच्छे से सारी चीजों को समझाने का प्रयास किया गया है। जो चीजें अभी वहां पर उपलब्ध नहीं है आप सभी लोगों के लिए, वो जल्द ही थ्योरेटिकल क्लासेस के रूप में आप सभी को मिलने लगेंगी। इसके लिए आप सभी से निवेदन है कि चैनल से जरूर जुड़ें, अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा लें, जिससे आगे जो भी वीडियो हम अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको फटाफट मिलता रहे और आप बेहतर तैयारी करते रहें। तो अगला प्रश्न अब देख लेते हैं, मार्क्स ने की किस रचना को श्रमिकों का ग्रंथ कहा जाता है? Option A Communist Manifesto, option B Das Kapital, option C Critique of Political Economy, option D है Value Price and Profit. Right answer आपका होगा option number B, Das Kapital को श्रमिकों का ग्रंथ कहा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसने कहा है कि राज्य एक सुसंगठित बलात्कार है जिसे समाज का शोषक वर्ग शोषित वर्गों के उत्पीड़न को कायम रखता है? Option A Marx, option B Stalin, option C Lenin और option D Figgis. Right answer इसका क्या होने वाला है, आप सभी लोग कमेंट करें। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यह कथन लेनिन महोदय का है। तो अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न डिस्कस करने से पहले थोड़ा लेनिन के बारे में कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट और जान लेते हैं। तो साम्यवादियों की कोई पितृभूमि नहीं होती, यह प्रसिद्ध स्टेटमेंट भी लेनिन महोदय का है। और लेनिन जो है उनका पूरा नाम व्लादिमीर लेनिन है और लेनिन ने यह कथन Karl Marx के ऊपर लिखे गए निबंध में कहा था कि साम्यवादियों की कोई पितृभूमि नहीं होती है। पहले Karl Marx ने अपनी प्रसिद्ध रचना कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो यानी जिसे साम्यवादी पार्टी का घोषणा पत्र में लिखा है कि मजदूरों का कोई देश नहीं होता है, उसी तरीके से बाद में लेनिन ने भी कहा है कि साम्यवादियों की कोई पितृभूमि नहीं होती है। अगला प्रश्न दोस्तों देख लेते हैं, किसने कहा कि राज्य समाज के विकास की एक खास अवस्था की उपज है? Option A John Strachey, option B Engels, option C Hitler और option D Bernstein. Right answer आपका ऑप्शन नंबर बी होगा, एंजल्स महोदय का ये प्रसिद्ध स्टेटमेंट है जिसमें उन्होंने कहा कि राज्य समाज के विकास की एक खास अवस्था की उपज है। अगला प्रश्न है दोस्तों, मार्क्स के भौतिकवादी व्याख्या का प्रेरक स्रोत कौन है? Option A Hegel, option B Feuerbach, option C Darwin और option D Thomson. Right answer आपका ऑप्शन नंबर बी होगा, फायरबाख जो है उन्होंने मार्क्स के भौतिकवादी व्याख्या को प्रेरक स्रोत दिया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, मार्क्स के अनुसार राज्य के गठन का आसन्न कारण क्या था? ऑप्शन ए पूंजीवाद, ऑप्शन बी शोषण, ऑप्शन सी सामंत सामंतवाद और ऑप्शन डी असमाधेय वर्ग संघर्ष। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी होगा, शोषण यहाँ पे बिल्कुल भी आपको टिक नहीं करना है। मार्क्स ये मानता है कि राज्य का जो सबसे अच्छा और उपयुक्त कारण है वो ये है कि पहले तो लोगों ने समाज में वर्ग बना दिए, फिर वर्ग में जब आपस में संघर्ष हुआ और उस संघर्ष का जब समाज के द्वारा कोई समाधान नहीं निकाला जा सका तो फिर राज्य का गठन किया गया। तो इसलिए राइट आंसर ऑप्शन डी होगा, असमाधेय वर्ग संघर्ष के कारण जो है वो राज्य का निर्माण हुआ है। अगला प्रश्न है, सह अस्तित्व का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया है? Option A Lenin, option B Stalin, option C Kautsky, option D Mao Tse Tung. Right answer आपका ऑप्शन नंबर डी होगा, माओ से तुंग ने सह अस्तित्व के सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। अभी पीछे वीडियो में हमने इनके ढेर सारे सिद्धांतों के बारे में आप सभी के साथ चर्चा करी है, तो उनको अच्छे से समझना है आप सभी को। एक एक क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है और एक एक क्वेश्चन पर आप सभी लोगों का एग्जाम जो है वो डिपेंड रहता है। तो साथियों अब बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, एंटी ड्यूरिंग की रचना किसने की है? Option A Marx, option B Engels, option C Lenin और option D Stalin. Right answer आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, एंटी ड्यूरिंग की रचना एंजल्स महोदय के द्वारा की गई है। और वहीं आपको बता दें एंजल्स का पूरा नाम जो है वो फ्रेडरिक एंजल्स है। ये एक जर्मन समाजशास्त्री एवं दार्शनिक थे और एंजल्स ने कहा था कि राज्य एक मशीन से बढ़कर कुछ भी नहीं। ये प्रश्न पूछा जा सकता है कि the state is nothing more than a machine, ये किसका स्टेटमेंट है? तो ये फ्रेडरिक एंजल्स का है या एंजल्स कह सकते हैं आप। और उन्होंने कहा कि राज्य एक मशीन से बढ़कर कुछ भी नहीं है, तो इस पॉइंट को आप सभी लोग नोट डाउन कर सकते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि राज्य की उत्पत्ति का कारण वर्ग संघर्ष है, इस मत का प्रतिपादक कौन है? Option A Marx, option B Hegel, option C Hobbes और option D Garner. Right answer आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, राज्य की उत्पत्ति का कारण वर्ग संघर्ष Karl Marx ने बताया है। वहीं आपको बता दें मार्क्सवाद के जो आलोचक हैं उनके अंतर्गत जो है लेखक और विचारक एच बी एक्टन महोदय ने मार्क्सवाद को युग का भ्रम कहा है। तो प्रश्न पूछा जा सकता है कि मार्क्सवाद को युग का भ्रम किसने कहा है, तो ध्यान रखना है एक प्रसिद्ध लेखक और विचारक एच बी एक्टन महोदय हुए हैं, उन्होंने मार्क्सवाद को युग का भ्रम कहा है। वहीं अगर हम बात कर लें मार्क्स की, तो मार्क्स ने धर्म को अफीम के समान कहा है। अगला प्रश्न है दोस्तों, शक्ति बंदूक की नली से निकलती है, यह मत किसका है? तो आप सभी लोग, आप ऑप्शन ए है Mao, option B Ho Chi Minh, option C Oppenheimer और option D Garner. Right answer क्या बनेगा? राइट आंसर आप सभी लोग फटाफट कमेंट करें। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए, माओ से तुंग ने कहा है कि शक्ति जो है वो बंदूक की नली से निकलती है। ये उनका बहुत ही प्रसिद्ध स्टेटमेंट है और जिसके लिए वो बहुत ही फेमस है और कई बार ये परीक्षाओं में पूछा गया स्टेटमेंट भी है, तो आप सभी को इसे स्पेशली ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, किसने कहा कि बल एक नए समाज को जानने वाली हर पुराने समाज की दाई है? Option A Marx, option B Lenin, option C Garner, option D Locke. Right answer आपका बनेगा ऑप्शन नंबर ए, ये मार्क्स ने कहा है। और मार्क्स का दास कैपिटल एक ग्रंथ है जिसमें उन्होंने एक प्रसिद्ध स्टेटमेंट दिया है कि नए समाज रूपी शिशु को गर्भ में धारण करने वाली हर पुरानी व्यवस्था के लिए शक्ति जो है वो दाई है। तो इस स्टेटमेंट को इस तरीके से भी पूछा जा सकता है और ये स्टेटमेंट दास कैपिटल में लिखा गया है। तो कुल मिलाकर के ये स्टेटमेंट दो तरीके से पूछा जा सकता है। एक तो इस तरीके से बल एक नए समाज को जानने वाली हर पुराने समाज की दाई है। दूसरा पूछा जा सकता है नए समाज रूपी शिशु को गर्भ में धारण करने वाली हर पुरानी व्यवस्था के लिए शक्ति एक दाई है। तो ये दोनों Karl Marx के हैं और दास कैपिटल में उद्धृत हैं। इन चीजों को आप सभी को ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी अवधारणा मार्क्सवाद के अनुरूप नहीं है? ऑप्शन ए आधार एवं अधिरचना, ऑप्शन बी राज्य का विलोपन, ऑप्शन सी अतिरिक्त मूल्य और ऑप्शन डी मूल्य युक्त सामाजिक विज्ञान। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी होगा, मूल्य युक्त सामाजिक विज्ञान जो है मार्क्सवाद के अनुरूप नहीं है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगला प्रश्न है जिसमें कहा गया है दुनिया के मजदूरों एक हो जाओ, तुम्हें अपने बंधनों के अतिरिक्त कुछ खोना नहीं है। यह कथन किसका है? Option A Lenin, option B Marx, option C Locke, option D Sir Erica. Right answer आपका बनेगा ऑप्शन नंबर बी, यह कथन Karl Marx महोदय का है। और Karl Marx महोदय का एक और प्रसिद्ध स्टेटमेंट है और उसमें उन्होंने कहा कि दुनिया के मजदूरों एक हो जाओ। ये उन्होंने कहा है कि दुनिया के मजदूरों संगठित हो जाओ, तुम्हारे पास खोने को तुम्हारी बेड़ियां हैं और पाने को पूरा संसार है। तो इस तरीके से ये प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो आप सभी लोगों को बहुत ही अच्छे से देखना है क्योंकि मार्क्सवाद से ज्यादा से क्वेश्चन परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, फेबियन समाजवाद और मार्क्सवादी समाजवाद की समानता में यह दोनों ही है, कौन सी चीज आपस में समान करती है दोनों को? ऑप्शन ए इतिहास की भौतिकवादी व्याख्या का समर्थन करते हैं, ऑप्शन बी वर्ग संघर्ष के सिद्धांत में विश्वास करते हैं, ऑप्शन सी उत्पादन के मूल साधनों के समान स्वामित्व के पक्षधर हैं, ऑप्शन डी अधिशेष मूल्य के सिद्धांत में विश्वास रखते हैं। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। फेबियन समाजवाद और मार्क्सवादी समाजवाद या वैज्ञानिक समाजवाद जो है वो उत्पादन के मूल साधनों के समान स्वामित्व के पक्षधर हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगला प्रश्न है, मार्क्स के अनुसार किसी वस्तु की कीमत निम्नलिखित में से किसके आधार पर निर्धारित की जाती है? तो ऑप्शन इसके देख लेते हैं। ऑप्शन ए है दोस्तों भूमि, ऑप्शन बी पूंजी, ऑप्शन सी धर्म और ऑप्शन डी श्रम। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, श्रम। अगला प्रश्न है दोस्तों, मार्क्सवादी ऐतिहासिक भौतिकवाद का अर्थ है, क्या अर्थ है? ऑप्शन ए इतिहास केवल भौतिक जीवन से संबंधित है, ऑप्शन बी इतिहास की आर्थिक व्याख्या है, ऑप्शन सी इतिहास का सर्वोच्च लक्ष्य भौतिक प्रगति है, ऑप्शन डी इतिहास आर्थिक मानव की कहानी है। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी बनेगा। मार्क्सवादी ऐतिहासिक भौतिकवाद जो है वो इतिहास की आर्थिक परिप्रेक्ष्य में की गई व्याख्या है। तो साथियों आप डिस्कस करते हैं आज के वीडियो का अंतिम क्वेश्चन। अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें आगे की तैयारी फ्री ऑफ कॉस्ट जारी रखने के लिए। तो साथियों आज के वीडियो का अंतिम क्वेश्चन देखते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों को ये प्रैक्टिस सेट जो वैज्ञानिक समाजवाद या मार्क्सवाद से जुड़े हुए प्रश्नों पर आधारित था बहुत ही हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। देख लेते हैं आज के वीडियो का अंतिम प्रश्न। तो आज के वीडियो का अंतिम प्रश्न है दोस्तों, मार्क्स का विचार था कि समाज में समानता केवल तभी स्थापित की जा सकती है जब ऑप्शन ए सभी व्यक्तियों को राजनीतिक स्वतंत्रता प्रदान कर दी जाए, ऑप्शन बी वर्ग अंतर विरोध मिटा दिए जाए, ऑप्शन सी कानून का शासन स्थापित कर दिया जाए, ऑप्शन डी शक्ति पृथक्करण को व्यवहार में लाया जाए। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। मार्क्स का विचार था कि अगर समाज में व्याप्त जो वर्ग संघर्ष या उनके अंतर विरोध है उनको मिटा दिया जाए तो राज्य और समाज में जो है वो समानता स्थापित हो सकती है। कुल मिलाकर के Karl Marx जो थे उन्होंने एक वैज्ञानिक समाजवाद का कॉन्सेप्ट विकसित किया और उसको पूरी तरीके से एक सैद्धांतिक रूप में परिणत करने का श्रेय उन्हें जाता है। तो कुल मिलाकर के साथियों ये थे मार्क्सवाद से जुड़े हुए महत्वपूर्ण प्रश्न जो हमने आप सभी के साथ डिस्कस किए हैं। उम्मीद करते हैं आप सभी की आगामी परीक्षाओं की दृष्टि से काफी हेल्पफुल रहेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज के वीडियो में बस इतना ही। कल की वीडियो में लेकर के हम आएंगे लोक कल्याणकारी राज्य और सर्व अधिकारवाद से जुड़े हुए महत्वपूर्ण प्रश्नों का बहुत ही धमाकेदार वीडियो जो आप सभी की परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आज की वीडियो को अंत तक देखने के लिए सभी साथियों को तहे दिल से शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आप सभी साथियों का दिन शुभ हो।